जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। हमारे शास्त्रों में ऐसा वर्णित है कि धन की देवी मां लक्ष्मी बहुत ही चंचल होती हैं। एक स्थान पर माता लक्ष्मी ज्यादा समय तक नहीं ठहर सकती। ऐसे में किसी भी व्यक्ति को जीवन में अपने सुख के बाद दुख से गुजरना ही पड़ता है, तो वहीं दुख के बाद सुख की प्राप्ति भी जरूर होती है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में अगर जीवन में आपके धन की किल्लत है, आर्थिक संकटों से जूझ रहे हैं, तो इसी अपनी आर्थिक विषमता को दूर करने के लिए शुक्रवार के दिन धन की देवी मां लक्ष्मी की विशेष पूजा आराधना जरूर करनी चाहिए। देखिए, शुक्रवार का दिन देवी लक्ष्मी को समर्पित है। इस दिन अगर पूरे विधि विधान से माता से हम अपने लिए धन वैभव की कामना करते हैं तो उनका विधि विधान से पूजन कर आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। आज के दिन देखिए वैभव लक्ष्मी व्रत रखा जाता है। इस व्रत का बहुत ज्यादा पुण्य प्रताप है। इससे घर में सुख समृद्धि खुशहाली आती है, आपकी आय में आपको वृद्धि मिल जाती है। तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है। ज्योतिष शास्त्र में देखिए शुक्रवार को कुछ ऐसे विशेष उपाय हैं जिसके करने का विधान बताया गया है। हर शुक्रवार अगर विधि विधान से आप किसी भी मास के शुक्ल पक्ष से, शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार से विधि विधान के साथ इन उपायों को शुरू करते हैं और संख्या का संकल्प लेकर कि मैं 5 शुक्रवार को ये करूंगी, करूंगा लगातार, या मैं 11 शुक्रवार को करूंगा, देखिए इसका फल आपको जरूर प्राप्त होता है। कई लोग ये सवाल करते हैं, ये वीडियो को देखने के बाद में बोलते हैं कि आपने किया है। देखिए, हर व्यक्ति के जीवन में जितना उनको धन की आवश्यकता होती है ना, माता लक्ष्मी अगर उन पर प्रसन्न है तो जरूर प्राप्त होता है। अगर हम पूरी निष्ठा से, पूरी श्रद्धा से उनका पूजन करते हैं, उनसे आशीर्वाद हमें जरूर प्राप्त होता है। तो एक एक कर जो वीडियो में मैं आगे शेयर कर रही हूँ, इन उपायों को आप भी अपना सकते हैं। इनमें से एक कर सकते हैं, दो कर सकते हैं, जितनी आपकी इच्छा हो और जितना आपका सामर्थ्य हो, शुक्रवार के इन उपायों को जरूर करना चाहिए। सबसे पहला तो जैसे मैंने बताया, एक बहुत ही, बहुत ही शक्तिशाली व्रत है माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, माता वैभव लक्ष्मी का व्रत। तो अगर आप भी धन की आर्थिक विषमता से जूझ रहे हैं, धन की किल्लत है, आय में वृद्धि नहीं हो रही है, तो किसी भी मास के शुक्ल पक्ष के प्रथम शुक्रवार से आप माता वैभव लक्ष्मी का व्रत धारण कर सकते हैं। 9 की संख्या में, 11 की संख्या में, 21 की संख्या में। इससे धन संबंधी सभी परेशानियां दूर हो जाती है। तो इस उपाय को आप कर सकते हैं। दूसरा जो शुक्रवार का उपाय है आज के दिन, देखिए अब व्रत बहुत लोग नहीं कर पाते, तो इन उपायों को तो अपना ही सकते हैं, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन आपको क्या लेना है, अखंडित चावल खीर वाले।
अखंडित चावलों से ही आपको आज खीर बनानी है और माता लक्ष्मी को ये खीर शाम के समय, कोशिश करें 8-9 बजे के बाद आप माता लक्ष्मी को ये भोग अर्पित करें, उनका पूजन करें और पूजन के बाद में खीर जो अखंडित चावलों से आपने तैयार किया है वो माता को अर्पित करें। माता लक्ष्मी खीर से जो उनका प्रिय भोग है बहुत शीघ्र प्रसन्न होती हैं और आपके जीवन में धन संबंधी समस्याओं को दूर करती हैं। इसके बाद में इसी खीर को आप सपरिवार, अपने ही परिवार में, किसी अन्य को नहीं देना है ये खीर, आपको अपने परिवार में मिल बांट कर आप ग्रहण करें प्रसाद स्वरूप में। देखिए ये उपाय भी आप या तो 5 या 11 शुक्रवार को लगातार कीजिए, इसके बाद में आपको फायदा स्वयं दिखाई देगा। तीसरा उपाय, देखिए धन की देवी माता लक्ष्मी को चावल बहुत प्रिय हैं, तो आज धन की देवी माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप ज्यादा कुछ नहीं करें तो अखंडित चावल अपनी मुट्ठी में अखंडित चावल भर के लें और वही माता के सम्मुख उन्हें अर्पित कर दें पूजन के समय, सुबह की पूजा जब आप कर रहे हैं। देखिए दैत्यों के जो गुरु होते हैं ना, शुक्र, शुक्राचार्य, वो, वो भी सुखों के कारक हैं और जो ग्रह है शुक्र, हम सभी जानते हैं अगर वही है शुक्राचार्य तो सुखों के कारक होते हैं शुक्रदेव, और उनकी अगर कृपा होती है तो सभी प्रकार के जीवन में जो हमारे दुख होते हैं ना वो दूर होकर खुशहाली में बदल जाते हैं, हमें सुखों की प्राप्ति होती है। इसीलिए शुक्रवार के दिन सफेद चावल का आप दान भी कर सकते हैं। इससे क्या है, इससे शुक्र आपकी कुंडली में मजबूत होगा और उसका असर पड़ेगा आपके जीवन पे कि आपको हर तरफ से सुख मिलेगा। तो सुख के लिए धन की आवश्यकता होती है, तो धन आपको प्राप्त होता चला जाएगा। अब दोस्तों चौथा, शास्त्रों में निहित है कि माता लक्ष्मी का जो अभिषेक है ना, गज करते हैं, हाथी, आपने देखा होगा दोनों तरफ जहां भी माता लक्ष्मी की फोटो आपके पास होगी, दोनों तरफ से हाथी सूंड उठा के माता का अभिषेक कर रहे हैं। तो इसमें एक गज को परिश्रम तो दूसरे को मनोयोग कहते हैं। तो माता लक्ष्मी को परिश्रम बहुत पसंद है, तो जो भी लोग मेहनत करते हैं, मेहनत कर धन अर्जित करना चाहते हैं, माँ लक्ष्मी ऐसे साधकों पर अपनी कृपा जरूर बरसाती है। इसीलिए बहुत जरूरी था ये बताना कि अगर जो भी आप काम कर रहे हैं तो देखिए धन की वर्षा ऊपर से बरसात की तरह पानी की तरह नहीं बरसेगा, लेकिन अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो धन की वर्षा और इन उपायों को करते रह रहे हैं, माता लक्ष्मी में श्रद्धा आस्था आपकी भक्ति है तो जरूर होगी। तो हर शुक्रवार के दिन आपको ये उपाय जरूर अपनाने हैं और परिश्रम करना है। दूसरा, आज के दिन आपको दूसरे लोगों को उनके काम में मदद करनी है। मेहनत करके उनके कामों में अगर आप मदद करते हैं, इससे भी माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है। तो दोस्तों, ये बहुत सरल से चार कार्य जो शुक्रवार के शुक्रवार आप कर लेते हैं, यकीन मानिए माता लक्ष्मी आप पर जरूर प्रसन्न होंगी और आपके जीवन में जो आर्थिक परेशानियां हैं वो कैसे दूर हो जाएंगी आपको पता भी नहीं चलेगा। उम्मीद करती हूँ ये सभी जानकारियां आपके लिए उपयोगी हो। आप अपना कर देखिए, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आगे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर भी जरूर कीजिए, उन तक भी ये जानकारियां पहुंच सके। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारियां आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन जरूर प्रेस कर दें ताकि आगे जब भी मैं कोई वीडियो शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी।